Hello friends, welcome back to channel. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ thirty four bust size single katori blouse की कटिंग। तो मैंने पेपर को ऊपर से सीधा कर लिया है। तो यहाँ पे मैं लेंथ प्लस वन इंच करूँगी। अगर आप डायरेक्ट फैब्रिक पे कटिंग कर रहे हो तो आपको लेंथ प्लस टू इंच करना है। तो यहाँ पे मैं वन इंच करूँगी तो मेरा लेंथ तेरह इंच रेडी है। तो मैं चौदह इंच पे निशान लगा के इस निशान को सीधा कर लूँगी। निशान को मैंने सीधा कर लिया है। अब शोल्डर लेंगे पाँच इंच की, आर्म होल की गहराई लेंगे यानी आर्म होल की लेंथ पाँच इंच की। यहाँ से भी हम पाँच इंच पे निशान लगाएंगे और इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। बस्ट पॉइंट का निशान मैं टेन इंच पे लगा रही हूँ। अगर आपका भी थर्टी फोर है या आपका जितना बस्ट पॉइंट है उतना पे आपको निशान लगाना है। और ये विथ मार्जिन है तो हमने टेन इंच पे निशान लगा के इस लाइन को भी हम सीधा कर लेंगे। तो हमने सीधा कर लिया है। अभी बस्ट का चौथा भाग लेंगे हम, तो थर्टी फोर के अकॉर्डिंग हमारा साढ़े आठ इंच पे बनेगा। तो यहाँ पे मैंने साढ़े आठ इंच पे निशान लगा दिया। उसके बाद मार्जिन का मैंने पौने दो इंच लिया है। अब आर्म होल का हम सेंटर निकालेंगे यानी आर्म होल का लेंथ का, और इस लेंथ पे यहाँ पे इस तरह से हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे। तो इसी तरह से आपको शेप देना है और नीचे की तरफ हम हाफ इंच डाउन कर देंगे। इस तरह से डाउन करने से यहाँ पे जो रिंकल्स आते हैं वो नहीं आते हैं। तो यहाँ पे हमारा आर्म होल हो चुका है। अभी मैं यहाँ पे मैंने थ्री इंच पे निशान लगाया है शोल्डर का, क्योंकि मुझे टू इंच तैयार चाहिए। या आप इस तरह से भी देख सकते हो कि आप दो इंच का नेक की चौड़ाई ले सकते हो। मैंने गहराई छः इंच की ली है और इस निशान को हम चार कोना कर लेंगे। अभी आपको जैसा भी गला चाहिए वैसे कर सकते हो। यहाँ से आप नीचे से ज़्यादा भी ले सकते हो, लेकिन मैंने दो इंच ही लिया है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ब्रॉड गला नहीं चाहिए। मैंने गला बना लिया है। अब नीचे से हम कमर का चौथा भाग और उसके बाद जितना ऊपर मार्जिन लिया था उतना ही लेंगे और इस निशान को हम लोग मिला लेंगे। तो मैंने निशान को मिला लिया है। बेल्ट के लिए मैं तीन तीन इंच पे निशान लगाऊंगी, इस साइड भी और दूसरी साइड भी, और इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद जो हमारा बस्ट पॉइंट वाला निशान है वहाँ पे इस तरह से हम कर्व कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा जो बेल्ट है वो रेडी हो जाता है।
अभी हम कटोरी का निशान लगाएंगे तो मैं साढ़े पाँच इंच पे निशान लगा रही हूँ कटोरी के लिए। तो यहाँ से भी सेंटर से भी हम साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से एक इंच ऊपर की तरफ और कटोरी का शेप दे देंगे।
तो हमारा कटोरी रेडी हो चुका है। अभी हम कटोरी का सेंटर निकालेंगे और इस लाइन को ऊपर बस्ट पॉइंट में मिला देंगे। तो ये हमारा हो चुका है। अभी इस साइड से हम ज़ीरो पॉइंट टू फाइव दोनों तरफ से लेंगे। तो ये हाफ इंच का हम यहाँ से कट करके निकाल देंगे। इसके लिए हमने निशान लगा दिया है यहाँ पे। जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हो वैसे ही आपको सेम निशान लगा लेना है। उसके बाद इसकी कटिंग कर लेनी है।
तो आप लोग देख सकते हो हमने बेल्ट पार्ट की कटिंग कर ली है और ये जो हमने निशान लगाया था एक्स्ट्रा वो हमारा वेस्ट हो चुका है, यानी उसका कोई यूज़ नहीं है। अभी हम दूसरे पार्ट्स की भी हम कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से आपको सारे पार्ट्स की कटिंग कर लेनी है। तो हमारा भी जो कटिंग है वो कंप्लीट हो चुका है। फैब्रिक मैंने डबल में लिया है, तो ये हमारा इतना सा फैब्रिक है अस्तर का और तीरे वाले पार्ट को मैंने सेम जैसा था वैसे ही मैंने ड्रॉ कर लिया है। बेल्ट वाले पार्ट पे मैंने ऊपर और नीचे से हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है और यहाँ से भी हुक और आई पट्टी को जोड़ने में जाएगा, इसलिए कटोरी के पार्ट को भी मैंने सेम वैसे ही ड्रॉ कर लिया है और यहाँ पे हम बस्ट पॉइंट का निशान भी लगा देते हैं। अभी हम कटोरी को बढ़ाएंगे तो इस साइड से हाफ इंच मैंने निशान लगाया है, यहाँ से भी हाफ इंच निशान लगाएंगे और इस साइड से हम वन इंच पे निशान लगाएंगे। अगर आपका बस्ट हैवी है और आपको ज़्यादा पफ चाहिए तो आप ज़्यादा पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ से मैंने चार इंच पे निशान लगा दिया है। इस साइड से भी एक इंच पे निशान लगा के कटोरी का शेप दे देंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे शेप दे दिया है। यहाँ से हम सवा दो इंच नीचे की तरफ, यानी टोटल जो हमारी डाट लगेगी वो सवा दो इंच की लगेगी और सभी पॉइंट्स को हमें मिला लेना है, जैसा मैं यहाँ पे वीडियो में आपको दिखा रही हूँ सेम वैसे ही। तो यहाँ पे हमने सभी पॉइंट्स को मिला लिया है। अभी मैं हल्का सा जो कटोरी का शेप है वो गोलाई में दे रही हूँ, तो इसी तरह से आपको गोलाई में दे देना है। और ये मैंने कटिंग कर ली है। तो मैंने मेन फैब्रिक और अस्तर दोनों की कटिंग कर ली है। मेन फैब्रिक को मैंने अस्तर के पार्ट से थोड़ा सा जो है एक्स्ट्रा लेके कट किया हुआ है। तो सभी पार्ट्स की कटिंग हो चुकी है। नेक्स्ट वीडियो में आप देखोगे कि इसकी स्टिचिंग आपको किस तरह से करनी है। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye.